अकाउंटिंग नो प्रॉब्लम मैं आपका स्वागत है मैं हूँ आर्टी टैली प्राइम की इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याय में हम टैली प्राइम का परिचे देंगे इससे सिखाने के उद्देश्य, शिक्षन के आधार इत्यादी के बारे में बताएंगे सबसे पहले देखते हैं टैली प्राइम का परिचे किसे भी बिजनेस को ठीक धंग से चलाने के लिए उससे लाब कमाने के लिए ये आवश्यक है कि हम सही तरीके से उसका हिसाब किताब रखें पहले ये काम पूरी तरह से मैन्यूल होता था यानि हिसाब बही खातों में हाथ से लिखे जाते थे वर्तमान में अकाउंटिंग से संबंधित पूरा काम कम्पिटर की सहता से हो रहा है साथी व्यवसाय से संबंधित अधिक्तम गति विधियां भी कम्पिटर की सहता से ही संचालित की जा रही है पहले हम जो manual accounting कई घंटों या कई दिनों तक करते थे अब वो computer की सहायता से बिना किसी गलती के कुछ ही मिन्टों में हो जाती है बारत में GST लागू होने के बाद तो इस field में अपार संभावनाएं पैदा हो गई है computer पर accounting करने के लिए हमें accounting software के मदद लेना होती है और टेली उसी प्रकार का एक software है टेली accounting software की सबसे खास बात ये है कि इस पर काम करना बहुत ही आसान है भारत और बाहर के कई देशों में ये सबसे ज्यादा लोग प्री accounting software है टेली कमपनी ने accounting को सरल बनाने के उद्देश्य से समय समय पर accounting software के नए नए वर्जन निकाले हैं अभी टेली का सबसे latest वर्जन टेली प्राइम है टेली प्राइम को काम करने की दृष्टी से बहुत ही सरल बनाया गया है और इसमें काम की गती को भी काफी तेजी प्रदान की गई है इस वीडियो सिरीज में हम आपको टेली प्राइम पर काम करना सिखाएंगे अब बात करते हैं objective of teaching टेली प्राइम यानि टेली प्राइम सिखाने के उद्देश्य की टेली सिखानी का हमारा पहला उद्देश्य तो ये है कि जो commerce background के या बिना commerce background के व्यक्ति हैं उनको computer accounting सिखाई जाए जो commerce के विद्यार्थी हैं या commerce background के हैं उनको तो commerce की basic जानकारी होती है उनके लिए computer पर accounting करना आसान भी होता है पर हमारा उद्देश ये है कि जो बिना Commerce Background के व्यक्ति या विद्यार्थी हैं, वे भी इन वीडियोस को देख करके टैली पर आसानी से Computer Accounting करना सीख सकें। हमारा दूसरा उद्देश ये है रोजगार प्राप्ति में सहायता प्रदान करना। ऐसे लोग जो बहुत ज्यादा पढ़ाई नहीं कर पाए हैं, वो भी अगर Computer Accounting सीख लेते हैं, तो Accounting का काम कर सकते हैं। इस प्रकार से टैली उनको रोजगार प्राप्त करने में सहायता प्रदान करता है। चुकि पहले Manual Accounting होती थी, तो जो लोग शुरू से Manual Accounting करते आये हैं, उनको Computer पर Accounting करना थोड़ा सा कठिन लगता है। हाला कि उनको Accounting कैसे करना है ये तो आता है, पर Computer Accounting कैसे किया जाए या टैली सौफ्टवेर का उप्योग करके Accounting कैसे किया जाए, ये नहीं आता है। उनको भी इससे साहता मिल जाए, ये हमारा उद्देश्य है। साथ ही अगर आपका अपना कोई छोटा मुटा बिजनस है, तो उसकी Accounting आप स्वयम कर सकें, उसमें भी ये वीडियोज आपके मदद करेंगी। अब हम आपको बताते हैं, Basis of Teaching टैली प्राइम यानि टैली प्राइम सिखाने के अधार के बारे में। यहां हमरा टैली सिखाने का अधार है Simplicity यानि सरलता। हमसी कोशिश की है कि टैली को एक सिरे से ना सिखाते हुए, जो सरल चीज़ें हैं वे पहले सिखाई जाएं। जैसे कि स्कूल में जब कोई छोटा बच्चा जाता है और उसको A, B, C, D लिखना सिखाया जाता है, तो सबसे पहले ये दियान रखा जाता है कि शुरू में A से लेकर Z तक ना सिखाते हुए, जो अक्षर उसके लिए बनाना आसान होते हैं वो पहले सिखाया जाते हैं। और रिलेटिवली जो थोड़े कठिन हैं वो बाद में सिखाया जाते हैं। उसी तरह हमने भी टैली सिखाने का आधार सरलता को रखा है। जो चीज़ें सरल हैं वे पहले सिखायी जाएं और फिर धीरे-धीरे कठिन की और बढ़ा जाएं। इसलिए हमने शॉटकट जिसमे कठिनाईयां या कॉंप्लेक्सिटी ज्यादा हो उसके स्थान पर थोड़ा लॉंग रूट लिया है। हमने कोशिश की है कि भले ही रास्ता थोड़ा लंबा हो पर आसान हो। और आपको टैली सॉफ्ट्वेर पर काम करना सरल लगे। मुश्किल ना लगे। हम आपको फियर काम है। इस आधार को ध्यान में रखते हुए हमने अपनी वीडियो को इस तरह से बनाने का प्रयत्म किया है कि यह सिंपल हूँ, ज्यादा एक्स्प्लेनेटरी हूँ, जिसमें कि अच्छे से सभी बाते समझाई गई हूँ। जैसा कि अभी हमने आपको बताया, टैली सिख बेसिक लेवल के कुछ वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अकाउंटिंग क्या है, इसका बेसिक क्या है, इसके आधार पर काम कैसे किया जाता है और इसके बाद हम टैली पर काम प्रारंप करेंगे, जिसमें टैली से संबंधित सरल पर आवश्यक जानकारिया होंगी, यह यह बड़ा ही आसान है, दूसरा लेवल है, इंटरमीडियर्ट लेवल, इस लेवल पर अकाउंटिंग के वेश सारे काम आ जाएंगे, जो कि एक अकाउंटिंट के तौर पर आपको रेगिलरली करना होते हैं, यानि जिस तरह से किसी भी बिजनस का अकाउंट मेंटेन करना ह होता है, वो सारी बातें आप इस लेवल पर सीख पाएंगे, तीसरा है एडवांस्ड लेवल, इस में मैनेजरियल लेवल पर काम आने वाली जानकारियां होंगी, यह उन लोगों के लिए भी उप्यूक्त है जिनका खुद का बिजनस है और वे इस लेवल में सिखाई जाने वाली रिपोर्टिंग सीख कर अपने बिजनस की पूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको बताएंगे अकाउंटिंग की परिभाशा, डबल एंट्री सिस्टम क्या है, अकाउंट्स क्या होते हैं और कितने प्रकार के होते हैं और कुछ अन्य परिभाश आई